ये है टाटा नेक्सोन का नए आवदार इसमें क्या है खास पुरानी नेक्सोन से कितनी अलग है ये बताएंगे हर बड़ी और ज़रूरी बात आजकर बहुत से लोगों को क्या चाहिए सस्ती कार और फीचर्स की भरमार कई कार कमपनिया इसी सोच को बुनाने में जुटी है तो क्या टाटा ने भी नए नेक्सोन के साथ यही किया है इस सवाल के जवाब के लिए अब हम खोल ले जा रहे हैं नेक्सोन से जुड़ी हर बड़े बदलाव किये हैं खासकर फ्रंट और रियर साइड में नई नेक्सोन में आपको LED हैड लेंप्स मिलेंगे सिक्वेंशल LED DRLS मिलेंगे पुरानी नेक्सोन की बात करें तो बहुत से लोग ऐसे थे जो कि उसके रियर प्रोफाइल यानि की गाड़ी के पीछे के लु की डिजाइन भी आपको खास लग सकती है गाड़ी की साइड प्रोफाइल में बहुत कुछ अलग सा नज़र नहीं आता हलंके अलॉई वील्स की डिजाइन आपका ध्यान खीच सकती है बात इंटीरियर की करें तो यहां आपको पहले के मुकाबले एक अलग ही तस्वीर दिखती है इसमें आपको थ्री टोन डैश्बोर्ड का विकल्प मिलेगा नई नेक्सोन में टू स्पोक स्टीरिंग रील दिया गया है जिसमें टाटा का इल्यूमिनेटेड लोगो है इसमें 10.25 इंच का इंफोटेन्मेंट सिस्टम दिया गया है साथी वायरलेस एपल कार प्ले और एंड्रोइड आटो कनेक्टिविटी की सुवधा भी दी गई है इसके लावा नई नेक्सोन में 10.25 इंच का ही डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जिस पर आप मैप भी देख सकते हैं यानि इंफोटेन्मेंट सिस्टम के साथ साथ इस गाड़ी में आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर भी मैप देख सकते हैं नई नेक्सोन में आपको टच कंट्रोल पैनल भी मिलेगा यहां से आप 360 डिगरी हाई डेफिनिशन सराउंड व्यू देख सकते हैं जब गाड़ी किसी भीड़ भड़ वाली जगह से बुजर रही हो या कोई चीज उसके बहुत पास हो तो ऐसे में उसे बचा कर निकालने में इससे काफी मदद मिल सकती है टाटा के मुताबिक इस गाड़ी में फुली आटोमेटिक टेंपरेचर कंट्रोल का फीचर भी दिया गया है इसके लावा आप टेंपरेचर को इस तरह कंट्रोल पैनल से अड़ज़स्ट भी कर सकते हैं इस्टी रिंग पर आपको कई फीचर से जुड़े बटन मिलेंगे जैसे आप यहां से वोईस कमांड दे सकते हैं टाटा का कहना है कि नई नेक्सॉन में छे भाशाओं में दोसों से ज़्यादा वोईस कमांड काम करती हैं जैसे आप वोईस कमांड के जरीए संरूफ को खोल सकते हैं और इसे बंद भी कर सकते हैं पूरी तरह मैनुवल मॉडल में आपको इस तरह का गेर लीवर मिलता है इसके लावा नई नेक्सॉन में 7-speed DCA यानि Dual Clutch Automatic तकनीक भी दी गई है इस काड़ी में Multi Drive Modes भी मिलते हैं City, Economy और Sport जिनको आप अपनी जरूरत के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं ड्राइवर और ड्राइवर के बगल वाली सीटों की हाइट को अर्जस्ट किया जा सकता है आपको इस काड़ी में Ventilated Seats भी मिलेंगी पीछे की सीट की बात करें तो यहां Lag Space परियाप्त है Rear AC Vent भी दिया गया है हालांकि आपको परियाप्त थाई सपोर्ट की कमी महसूस हो सकती है इस काड़ी में आपको 382 लीटर का बड़ा Boot Space मिलेगा बात सेफटी की करें तो नई Nexon में 6 Airbag मिलेंगे Occupants के लिए 3-point Seat Belt दी गई है इसके लावा Electronic Stability Program भी दिया गया है इसमें Emergency Call और Breakdown Call Assist जैसे Safety Features भी दिये गए है नई Nexon में जब आपको खास Features की भरमार दिखती है महगी गाडियों जैसा डिजाइन दिखता है तब कुछ जगवों पर Plastic की Quality आपको निराश कर सकती है इस गाड़ी के पूरी तरह Manual Variant में आपको Clutch Vibration की दिखत भी महसूस हो सकती है गाड़ी का Ground Clearance 208 mm का है टाटा का कहना है कि उसकी ये गाड़ी, शहरी और Gramid इलाकों दोनों के लिए ही मुफीद है चलिए अब आपको कुछ और खास फीचर्ज से रूबरू करा देते हैं टाटा का कहना है कि उसने डिजाइन, पावर ट्रेन और फीचर्ज के अलग-लग कॉम्मिनेशन से नई Nexon को अलग-लग परसोनाज में तैयार किया है जो इस तरह हैं अब जरा हर परसोना को विस्तार से देखिए ताके आप समझ सके कि किस परसोना में आपको क्या मिलेगा चलिए अब आपको गाड़ी के इंजन से जुड़ी जानकारी भी दे देते हैं अब आपको आपको अदोस्बरा प्रसोना थोस्बरा आपको अजन से देते हैं झाल झाल